हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back our official YouTube channel youth competition time. साथियों, यूथ कंपटीशन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। साथियों, एक नए वीडियो और एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आ रहे हैं आपके सामने। जी हाँ साथियों, ये जो ऑफिशियल अपडेट आया है, इसी ऑफिशियल अपडेट के बारे में हम एक एक इंफॉर्मेशन आपके सामने शेयर करेंगे, क्योंकि साथियों जब मैं डेली एडवर्टाइजमेंट आपके लिए लेकर के आता हूं तो वो ऑफिशियली एडवर्टाइजमेंट ही लेकर के आता हूं। और उसी कड़ी में आज आपके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मीन्स की भारत सरकार के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी किया गया है और इसी विज्ञप्ति के बारे में मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूं, इसी के लिए मैं आपके लिए एक नोटिस लेकर के आया हूं। ये नोटिस किससे रिलेटेड है साथियों, तो ग्रामीण डाक सेवक से है। किससे है? तो ग्रामीण डाक सेवक से है। और इसके लिए बहुत ज्यादा पोस्ट के लिए क्या निकाला गया है, जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट किया गया है, वैकेंसी आपके लिए निकाली गई है। तो साथियों, अगर मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करूंगा कि इस फॉर्म को कौन सा ऐसा कैंडिडेट है जो कि इस फॉर्म को क्या कर सकता है, फिल कर सकता है, साथ ही साथ इसका रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रहा है, इसका लास्ट डेट क्या होने वाला है और इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशन आपसे डिमांड किया जाएगा, हर एक फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को मैं यहाँ पे दिखाऊंगा और कितने नंबर ऑफ पोस्ट पे वैकेंसी जारी किया गया है, हर एक चीज मैं आपको यहाँ पे क्या करता चलूंगा, एक एक शो करता हुआ चलूंगा। तो साथियों ये देखिए, नोटिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो नोटिफिकेशन नंबर को देखिए, नंबर सत्रह सड़सठ दो हजार तेईस का जीडीएस का है। जीडीएस का मतलब होता है ग्रामीण डाक सेवक के लिए ये निकाली गई है job opportunity. Online engagement schedule second July 2023 के लिए बात कर रहा है। तो आपको ये देख करके पता चल गया है कि ये क्या है। ये साथियों, ये जो वैकेंसी आई है ये अप टू डेट आई है और इसी अप टू डेट वैकेंसीज के बारे में मैं आपको इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं। यहां पर देखिए कह रहा है online application are invited from eligible applicants. किसकी बात कर रहा है? जो एलिजिबल कैंडिडेट है, जो सक्षम कैंडिडेट है, वही इस फॉर्म को क्या करेंगे, वही इस फॉर्म को भरेंगे। अब सक्षमता का मतलब क्या होता है, आपसे आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिमांड कर रहा है कि आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, आप कहां तक पढ़े रहेंगे तभी आप इस फॉर्म को भरेंगे। वो सभी चीजों को मैं आपको बताता हुआ चल रहा हूं। कर रहा है एप्लीकेशन और इंगेजमेंट एज अ ग्रामीण डाक सेवक, जिसको जीडीएस के नाम से जानते हैं, branch post master BPM, assistant branch post master ABPM और डाक सेवक का यहाँ पे क्या निकाला गया, एप्लीकेशन निकाला गया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्रांच के पोस्ट मास्टर भी आपको बनाया जाएगा, साथ ही साथ कह रहा है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर भी आपको बनाया जाएगा और साथ ही साथ डाक सेवक भी आपको बनाया जाएगा। तो आप लोगों ने देख लिया कि इसी सभी चीजों के लिए क्या निकाला गया, इन्हीं सभी चीजों के लिए वैकेंसी निकाला गया और इस वैकेंसी के बारे में मैं आपके सामने यहाँ पे डिटेल एनालिसिस कर रहा हूं। कर रहा है application are invited to submitted online, इसी पे जाकर के आपको ऑनलाइन फॉर्म को क्या करना है, फिल करना है। कौन सा है साइट, तो I N D I A India postage online dot G O V dot in पे जाकर के आपको क्या करना है, आपको अपने ऑनलाइन सबमिशन को करना है। आगे चलते हैं, आगे एक एक चीजों को हम यहाँ पे एनालिसिस करेंगे कि आगे इसमें क्या दिया है।
देखिए अगर हम सेकंड नंबर की साथियों बात करते हैं, सेकंड नंबर की, तो सेकंड नंबर में देखने के लिए आपको क्या मिलेगा, सेकंड नंबर पे देखिए कह रहा है engagement schedule is an under. अब क्या दे रहा है कि किस तरह से आपको इंगेजमेंट कराया जाएगा, इंगेजमेंट का मतलब कि आपको कब से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है और इसका लास्ट डेट क्या होने वाला, इन्हीं सभी चीजों के बारे में हम देखेंगे। तो यहाँ पे सीरियल नंबर सेकंड को आप देखिए और सीरियल नंबर सेकंड में आपको देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पे सीरियल नंबर दे रहा है, यहाँ पे एक्टिविटीज दे रहा है और यहाँ पे स्केड्यूल दे रहा है कि किस किस स्केड्यूल में, किस किस शेड्यूल में आपको फॉर्म को अपने फिल करना है। देखिए फर्स्ट कर रहा है कि रजिस्ट्रेशन और submission of online application by the candidate, कब से इसका ऑनलाइन होगा, तो साथियों तीन आठ दो हजार तेईस से लेकर के तेईस आठ दो हजार तेईस तक आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। पूरे के पूरे बीस दिन आपको दिए जा रहे हैं और इस बीस दिन में आपको क्या करना होगा, आपको अपने फॉर्म को फिल करना होगा। मींस कि तीन अगस्त से स्टार्ट है और लास्ट डेट की अगर हम बात करते हैं तो लास्ट डेट इसका तेईस आठ दो हजार तेईस, मींस कि तेईस अगस्त इसका लास्ट डेट रखा गया। ये आपके लिए बेसिक इंफॉर्मेशन था और ये इंफॉर्मेशन आपके पास होना ही चाहिए। आगे देखिए, इसको पता है कि आप किसी भी प्रकार के फॉर्म फिल करने में गलतियां करेंगे और गलतियों को भी सुधार करने का इनके द्वारा क्या दिया गया, इनके द्वारा आपको चांस दिया जा रहा है कि आप गलती करेंगे तो उस गलती को किस डेट को आप सुधार करेंगे। तो वो डेट है 24 तारीख से लेकर के 26 तारीख तक, मींस कि 24 अगस्त से लेकर के 26 अगस्त के बीच में अगर आपने फॉर्म में किसी भी प्रकार का कोई भी क्लर्कियल मिस्टेक कर दिया तो आप उस मिस्टेक को क्या कर सकते हैं, उस मिस्टेक को दूर कर सकते हैं। ये आपके लिए इंफॉर्मेशन आया था। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है इसमें। एक एक इंफॉर्मेशन को आपके सामने रखेंगे साथियों, ऐसा कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं होगा जिसको कि हम क्या रखेंगे, जिसको कि हम छोड़ के आपके सामने जाएंगे। देखिए कह रहा है emoluments in the form the time release continuously allowances TRCA plus dearness allowances, means कि हर एक अलाउंसेस आपको दिया जाएगा। जो भी अलाउंसेस भारत सरकार के द्वारा जिस भी कर्मचारी को दिया जाता है वो सारे के सारे अलाउंसेस आपको भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। अब देखिए सीरियल नंबर की बात करते हैं, कैटेगरी की बात करते हैं और टीआरसीए स्लैब की बात करते हैं कि किस स्लैब के अंतर्गत आप क्या कर रहे हैं, किस स्लैब के अंतर्गत आप आते हैं और किस स्लैब के अंतर्गत आपको डियरनेस अलाउंसेस यहाँ पे क्या किया जाएगा, प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पे साथियों बीपीएम की बात कर रहा है जो कि 12,000 से लेकर के उनतीस हजार तीन सौ अस्सी रुपए तक का है। साथ ही साथ कह रहा है एबीपीएम डाक सेवक की बात करते हैं तो यहाँ दस हजार से लेकर के चौबीस हजार चार सौ सत्तर रुपए तक का आपका क्या है, ये स्लैब रखा गया है और ये डियरनेस अलाउंसेस के अंतर्गत रखा गया है। साथ ही साथ जो भी अलाउंसेस होगा उसी इसी रेट के हिसाब से आपको क्या दिया जाएगा, आपको अलाउंसेस भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये आपके लिए बेसिक इंफॉर्मेशन था। आप चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं कि क्या इंफॉर्मेशन आया है। जो भी इंफॉर्मेशन आया है साथियों, हर एक इंफॉर्मेशन को गंभीरता से लेंगे और एक एक इंफॉर्मेशन को आपके सामने रखते हुए चलेंगे, जिससे सारा का सारा आपका डाउट क्या होगा, क्लियर होता चलेगा। बस यहाँ पे आप बने रहिए और देखते चलिए।
यहां पे देखिए कह रहा है चौथे नंबर में brief job profile and resistance accommodations की बात कर रहा है। इसके बारे में हम जॉब अपॉर्चुनिटीज के बारे में देख लें, इसके बारे में हम देख लेते हैं। कर रहा है ब्रांच पोस्ट मास्टर बीपीएम की बात करते हैं, जिसको शॉर्टकट में बीपीएम कह रहा है। अगर ब्रांच पोस्ट मास्टर आपको बनना है तो ये कैसा जॉब प्रोफाइल है, इस जॉब प्रोफाइल को देखिए। कह रहा है the job profile of branch post master include, इसमें क्या है, ए वाले में कह रहा है डे टू डे पोस्टल्स को ऑपरेटिंग करना होगा। आप ब्रांच पोस्ट ऑफिस में जो भी पोस्ट आ रहा है उसको ऑपरेट करना होगा, उसको देखना भालना होगा। किसकी बात कर रहा है, ये ब्रांच पोस्ट मास्टर की बात कर रहा है। BO and Indian post payment bank IPPB means की Indian post payment bank in the manage in the manner as prescribed by the description from time to time. और जिस प्रकार से आपको इस प्रकार से ये भी काम करने के लिए दिया जा सकता है। कौन सा काम करने के लिए, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में भी आपको काम करने के लिए दिया जा सकता है टाइम टू टाइम। बी वाले में कह रहा है marketing and promotions of products, marketing करना पड़ेगा और प्रोडक्शन करना पड़ेगा। किसका, प्रमोशंस करना पड़ेगा प्रोडक्ट का। अब किस प्रोडक्ट का, आप साबुन तेल आपको मसाला बेचने के लिए नहीं दिया जाएगा, इसी चीज का आपको क्या करना पड़ेगा, विज्ञापन करना पड़ेगा, इसी चीज को बढ़ावा देना पड़ेगा, इसी चीज को प्रमोट करना पड़ेगा। आगे देखिए कह रहा है and services being provided by the department and operating various services in the customer service centre CSC of the department etcetera की बात कर रहा है। सी में कह रहा है in the single handed BOS P BPMS have the overall responsibility of smooth and timely functioning of the office including mail conveyancing and mail delivering की बात कर रहा है कि आपको टाइमली क्या करना होगा, आपको मेल डिलीवर करना होगा और मेल को कन्वीनियंस करना होगा। और ये किसकी बात कर रहा है, ये जॉब प्रोफाइल की बात कर रहा है कि कैसा आपका जॉब होगा। आपको पता भी तो होना चाहिए कि अगर हमको ब्रांच पोस्ट मास्टर बनाया जा रहा है तो हम ब्रांच पोस्ट मास्टर बन के काम क्या करेंगे। तो साथियों यही काम करेंगे जो मेरे बैकग्राउंड में दिख रहा है, जो इस पीपीटी के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूं, यही आपको काम करना पड़ेगा अगर आप ब्रांच पोस्ट मास्टर बनना चाहते हैं, अगर इस फॉर्म को आप फिल करना चाहते हैं। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। अब असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के बारे में देख लीजिए कि अगर आप असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर अगर बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। भाई जो फॉर्म निकला है तो फॉर्म डाक सेवक के लिए निकला है, ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए निकला है, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए निकला है, तो ये लोग काम क्या करेंगे, इनके काम के बारे में भी तो आपको जानना जानकारी है। तो असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की अगर हम बात करते हैं तो इनके जॉब प्रोफाइल को देखिए कि ये क्या काम करेंगे अगर इनको नौकरी मिल जाती है। तो job profile of assistant branch post master included, इसमें क्या है, ए वाले में सेल्स ऑफ स्टैंप, जो स्टैंप कभी कभार आप खरीदने जाते हैं तो स्टैंप भी बेचा जाता है, तो ये सेल ऑफ स्टैंप करेंगे। स्टेशनरी जो भी होता है जैसे डाक टिकट वगैरह होता है, ये लोग भी बेचते हैं। Conveyancing and delivery of mail and door step exchange the mail with account officer etcetera के बात कर रहा है। Deposit payment and other transactions of IPPB means की जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है उसमें क्या करेंगे, ये पैसा भी जमा करेंगे और उसमें से विड्रॉ भी करेंगे। और ये किसकी बात करता है, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की। बी वाले में कह रहा है to assist BPM in postal operations in a manner as the prescribed by the department of the department of the time to time की बात कर रहा है। जिस प्रकार से डिपार्टमेंट डिमांड कर रहा है उसी तरह से ये टाइम टू टाइम करेंगे। सी वाले में कह रहा है marketing and promotions of products and services being provided by the department and operating various service in the customer service centre CSC in the development etcetera की बात कर रहा है। और डी में कह रहा है ABPM, ABPM may also be required to continue duty duty of the BPM as and where ordered in the case of non availability of BPM in additional he is the regularly duties की बात कर रहा है। तो ये सारे के सारे आपके जॉब प्रोफाइल है। अगर आप असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर अगर आप बनते हैं तो अगर इस फॉर्म को फिल करते हैं और आप का किस्मत सही रहेगा, अगर आप असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर बन जाते हैं तो आपके लिए ये फैसिलिटी देना पड़ेगा, आपको वहां पे इस टाइप के वर्क को करना पड़ेगा, जो कि बहुत तगड़ा वर्क नहीं है, आसान वर्क है, आप चाहेंगे तो कर सकते हैं क्योंकि इस टाइप का वर्क लोग खोजते हैं। अब डाक सेवक के लिए देख लीजिए कि अगर आप डाक सेवक, ये थर्ड वाले वाले में बात कर रहे हैं, अगर आप डाक सेवक बनते हैं तो आप डाक सेवक बन के कौन सा काम करेंगे, तो कह रहा है कि डाक सेवक will be engaged in the departmental offices like sub post offices, head post offices etcetera. आपको क्या किया जाएगा, आपको वहां पे अटैच कर दिया जाएगा और आपको वहां पे ही क्या करना होगा, आपको वहां पे ही वर्क करना होगा। The job profile of डाक सेवक इंक्लूडिंग, ए वाले में कह रहा है सेल ऑफ स्टाम्प करना है, स्टेशनरी जो भी डाक का होता है, जो भी इंडियन पोस्ट से रिलेटेड स्टेशनरी होता है, उस सभी स्टेशनरीज को आपको सेल करना होगा। Conveyancing and delivery of the mails, door step, deposits, payment, other transactions of IPP, means की जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है उसमें भी आपको वर्क करना पड़ेगा। And any other designated by the post master, और कोई भी ऐसा वर्क जो डेजिग्नेट करते हैं किसके द्वारा, जो पोस्ट मास्टर साहब के द्वारा डेजिग्नेट किया जा रहा है, वो सारे वर्क आपको करने होंगे। बी वाले में कह रहा है डाक सेवक may have to work in sorting sorting officers of railway railway mail service, means की रेलवे के मेल को भी आपको देखना पड़ेगा। सी वाले में कह रहा है डाक सेवक in the mail office will handed receipt, आपको क्या दिया जाएगा, रिसिप्ट भी दिया जाएगा, बैग्स दिया जाएगा, ट्रांसपेरेंट स्लिप दिया जाएगा और बैगेज एक्सेट्रा। तो ये सारे काम आपको करना ही होगा, कब, जब आप डाक सेवक बन जाते हैं तब। तो ये सारी चीजें के बारे में बता दिया कि आपको अगर ये चीज आप बनते हैं तो आपको इस तरह से काम ये करना पड़ेगा, क्योंकि लोगों को पता नहीं होता है कि मैं ये अगर फॉर्म फिल करता हूं तो मेरे मुझे के काम क्या करना पड़ेगा, पता चलेगा मुझे वहां पे जाकर के कोई ऐसा तो मजदूरी का काम तो नहीं ना करना पड़ेगा, तो नहीं, मजदूरी का काम नहीं करना पड़ेगा, यही काम करना पड़ेगा जो इस काम के बारे में मैं आपसे यहाँ पे बताया हूं। अब यहाँ पे फिफ्थ नंबर में देख लीजिए eligibility criteria for all post के बारे में बात कर रहा हूं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, कौन व्यक्ति इस फॉर्म को भर सकता है। तो एज लिमिट की अगर हम बात करते हैं तो मिनिमम 18 साल, मिनिमम की अगर हम बात करते हैं मिनिमम क्या होगा साथियों, तो मिनिमम 18 साल रखा है। और मैक्सिमम की हम बात करते हैं तो मैक्सिमम 40 साल रखा है। और साथ ही साथ इसमें क्या होगा, इसमें एज रिलैक्सेशन की भी बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, एज रिलैक्सेशन की भी बात कर रहा है, जो कि आपका इंडियन पोस्ट के द्वारा देता होगा, जो भी एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाता है उस एज रिलैक्सेशन की बात कर रहा है। यहाँ पे subject to relaxation as per para A के अंतर्गत आपको दे रखा है, जो कि अपर एज रिलैक्सेशन लिमिट्स के बारे में है, जो कि अभी आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। जो भी चीजें मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ साथियों, सभी के सभी रेलिवेंसी के अकॉर्डेंस में ही मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि आपके लिए क्या है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
देखिए अगर आप एज रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप एज रिलैक्सेशन को आप देख सकते हैं कि आप किस क्राइटेरिया में फॉल कर रहे हैं और क्या आपका एज रिलैक्सेशन है। जैसे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब में पांच साल, तीन साल, यहाँ पे नो एज रिलैक्सेशन दस साल, तेरह साल, पंद्रह साल, तो इस तरह से एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाता है, जो कि टाइम बीइंग आप देख सकते हैं। ये आपके लिए एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगा साथियों उसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को मैं आपके सामने रखने का डेफिनेटली प्रयास करूंगा। अब आगे यहाँ पर चलते हैं और एक एक चीजों को हम यहाँ पे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो भी चीजें मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूं ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अब बात करता है qualification as on the date of notification की बात कर रहा है। अब आपके क्वालिफिकेशन की बात कर रहा है कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए भाई साहब। अभी तक तो उसने आपने देख लिया कि अगर डाक सेवक आप बनते हैं, अगर ग्रामीण डाक सेवक आप बनते हैं तो आपसे इस टाइप का ये प्रोफाइल आपको जॉब में दिया जाएगा। लेकिन अगर हम इसकी बात करते हैं कि आपका क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए तो उसको देखिए, करे educational qualification. When we are going to talk about the educational qualification, A वाले में दे रहा है secondary school examination pass, means कि सेकेंडरी का मतलब होता है क्या, टेन प्लस टू। किसकी बात कर रहा है साथियों, टेन प्लस टू आप कम से कम पास हो। ऐसा नहीं कि मैं दसवीं में पास हुआ हूं, मैं दस तक पढ़ाई हूं, मैं इस फॉर्म को फिल कर सकता हूं, तो जी बिल्कुल आप नहीं फिल कर सकते हैं। यहां पे साफ साफ कर रहा है secondary school examination pass certificate tenth standard having pass in mathematics. Tenth किससे पास होना चाहिए, मैथमेटिक्स से, इंग्लिश से, having being study in compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट की बात करता है, conducted by the recognised recognised board of school education by the government of India, state government, union territory, और कहां से भी आप किसी भी एफिलिएटेड से आप क्या किए होंगे, आप अगर पास होंगे। क्या सेकेंडरी स्कूल की बात कर रहा है, सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन की बात कर रहा है, मींस कि टेंथ की यहां पे बात कर रहा है, टेंथ स्टैंडर्ड की बात कर रहा है, तो क्या आप टेंथ पास हैं तो इस फॉर्म को क्या कर सकते हैं, आप भर सकते हैं। बी वाले में कह रहा है the applicant should have studied the local language, जैसे कि name of the local languages की बात करता है, at least up to secondary standard as compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्टेड की बात कर रहा है। अदर क्वालिफिकेशन में अगर हम देखते हैं कि अदर क्वालिफिकेशन में यहाँ पे क्या रखा है, तो अदर क्वालिफिकेशन को भी आप यहाँ पर देखिए। अदर क्वालिफिकेशन में नॉलेज ऑफ कंप्यूटर की बात कर रहा है कि आपके पास क्या होना चाहिए दोस्तों, आपके पास कंप्यूटर का भी क्या होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए, तभी आप क्या कर सकते हैं। अदर क्वालिफिकेशन में यहाँ देखिए नॉलेज ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए, नॉलेज ऑफ साइकिलिंग होना चाहिए, मींस की साइकिल चलाने भी आपको आना चाहिए, and adequate means of livelihood भी आपके पास होना चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, इस प्रकार के फॉर्म को आप भर सकते हैं। अब आगे एज सच यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन आपको नहीं प्रोवाइड किया गया है। आगे चलते हैं, आगे आप देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे कर रहा है कि कैसे आप इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे, और यह भी जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है कि अगर कोई फॉर्म आया है तो फॉर्म को अप्लाई करने का तरीका क्या है। जब तक हमको तरीका नहीं पता रहेगा तब तक हम कैसे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो इस सेवंथ नंबर वाले कॉलम को देखिए, कर रहा है how to apply की बात करता है, कर रहा है application are submitted, application are to be submitted online.
ऑनलाइन है, कहां पे जाकर के करेंगे, तो यही इनका ऑफिशियल Website है और इसी ऑफिशियल Website पे आपको एप्लीकेशन को फिल करना होता है। साथ ही साथ कर रहा है application, application received from any other mode shall not be entertained. कहा जा रहा है कि जिस मोड में आपसे कहा जा रहा है कॉन्ट्रैक्ट करने का, यहां पे क्या हो रहा है, एक संविदा हो रहा है आपके और इंडियन पोस्ट के अंतर्गत। मीन्स कि अगर हम कह रहे हैं कि आप हमको किस प्रकार से कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, अगर ऑनलाइन कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए कहा जा रहा है, तो आप ऑनलाइन मोड में ही फॉर्म को फिल करेंगे, आप ऑफलाइन मोड में फॉर्म को फिल नहीं करेंगे। अगर आप ऑफलाइन मोड में फॉर्म को फिल करते हैं तो मैं फॉर्म को एक्सेप्ट नहीं करूंगा। यहां पे ये धूमधाम से इस बात को इन्होंने कह दिया कि अगर आप ऑफलाइन करेंगे तो मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा, मैं उसको रिजेक्ट कर दूंगा। जिस मोड में मैं बोल रहा हूं उसी मोड में आपको क्या करना होगा, करना होगा। एट नंबर के बारे में देखिए, सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करता है। फर्स्ट में the applicants will be shortlisted for engagement of the basis of a system generated merit list. एक सिस्टम जनरेट करके मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा और उसी मेरिट लिस्ट के बिहाफ पे आपको क्या दिया जाएगा, आपको यहाँ पे तैनाती, आपको सिलेक्शन दिया जाएगा। आगे देख लीजिए, the merit list shall be prepared on the basis of the mark obtain. देखिए किसकी बात कर रहा है कि किसके मार्क्स ऑब्टेन आपने किए उसी के बिहाफ पे कह रहा है the merit list will be prepared on the basis of mark obtain, conversion of grades, points of marks as explained and sub para third to be below in the secondary school examination of the 10th standard of the approved board aggregated to the percentage of the accountancy accuracy of four decimals की बात कर रहा है, passing of all subject as per the respective approved board and the mandatory की बात कर रहा है। इसी भी यहाँ पे आपका क्या किया जाएगा, आपका मेरिट बेस पे आपको क्या किया जाएगा, आपको मेरिट बेस पे, आपके हाई स्कूल के मेरिट बेस पे आपको क्या दिया जाएगा, आपको यहाँ पे तैनाती दी जाएगी। थर्ड वाले में देखिए, the applicant where the secondary school examination of tenth standard marksheet continue continuing the marks of mention in each subject और marks, marks and grade or points both. The total marks will be worked out to the taking into account the marks obtaining in all the compulsory and elective, elective optional subjects other than the extra subject of if any की बात कर रहा है। तो ये सारी चीजें बता दी है कि आपका क्या देखेंगे हम, हम आपके दसवीं का मार्कशीट देखेंगे और उसी दसवीं के मार्कशीट पे बिहाफ पे आपको क्या देंगे, हम उसी दसवीं के मार्कशीट के बिहाफ पे आपको यहाँ पे तैनाती देंगे। अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं तो इस प्रकार से ये सारी चीजों को यहाँ पर दे रखा है कि क्या ग्रेड होगा, किस ग्रेड पॉइंट के अकॉर्डिंग में आपको किया जाएगा। यहाँ पे आप देखिए, ये वाले कॉलम को आप देखिए, करे ग्रेड की बात कर रहा है। जब आप सीबीएसई का मार्कशीट देखते होंगे तो उसमें ग्रेडिंग सिस्टम होता है, ग्रेड पॉइंट की बात करता है और मल्टीप्लिकेशन फैक्टर्स की बात करता है। ए वन ग्रेड की बात करता है जो कि टेन पॉइंट का ग्रेड है, ए टू की बात कर रहा है जो कि नाइन पॉइंट का ग्रेड है, बी वन की बात कर रहा है जो कि एट पॉइंट का ग्रेड है और बी टू की बात करता है जो कि सेवन पॉइंट का ग्रेड है, सी वन की बात करता है सिक्स पॉइंट का ग्रेड है और सी टू की बात करता है फाइव पॉइंट का ग्रेड है और डी की बात करता है जो कि फोर पॉइंट का ग्रेड है। और उसी को क्या किया जाए, मल्टीप्लीकेशन फैक्टर की अगर हम बात करते हैं तो नाइन पॉइंट फाइव से इसको क्या किया जाता है, कंटिन्यूअसली इसको मल्टीप्लीकेशन करने का काम किया जाता है। तो ये सारे के सारे डिटेल आपके सामने यहाँ पे मैंने फर्निश कर दिया जो आपके एग्जामिनेशन के लिए क्या था, रेलिवेंट था। इसी रेलिवेंसी के अकॉर्डेंस में ही मैंने यहाँ पे आपके लिए सारी चीजों को यहाँ पे रखने का डेफिनेटली प्रयास किया। तो साथियों मैं आपसे ये भी कहना चाहूंगा कि कम्युनिकेशन ऑफ सिलेक्शंस की बात कर रहा है। देखिए तो ये आपके लिए ऐसा यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट नोटिस है नहीं। अब देखिए जो भी नोटिस इंपॉर्टेंट होगा साथियों, उस इंपॉर्टेंट नोटिस को मैं आपके सामने डेफिनेटली रखने का प्रयास करूंगा, लेकिन एज सच यहाँ पे कोई भी नोटिस आपके सामने रखने का मैं प्रयास नहीं करूंगा। अब मैं आपको बताऊंगा इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने जारी किए गए, कितने पोस्ट की बात करते हैं साथियों। तो टोटल अगर हम पोस्ट की बात करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने जारी किए गए हैं, तो मैं व्हाइट पेपर ले लेता हूं। यहां पे देखिए अगर हम बात करते हैं total number of post, total post यहां पे कितने जारी किए गए, तो टोटल पोस्ट साथियों तीस हजार। कितने पोस्ट जारी किए गए हैं? तीस हजार इकतालीस पोस्ट यहां पे जारी किए गए हैं। तीस हजार इकतालीस पोस्ट यहां पे टोटल यहां पे जारी किए गए हैं, जो कि जीडीएस के लिए है। किसके लिए साथियों? GDS Gramin Dak सेवक के लिए पोस्ट निकाला गया है, जो कि दसवीं स्टैंडर्ड पे है। तो मैं आप सभी स्टूडेंट से कहूंगा जो भी दसवीं पास हो, जिन्होंने भी सीबीएसई बोर्ड से, यूपी बोर्ड से, किसी भी बोर्ड से अगर उन्होंने पढ़ाई किया है, दसवीं पास है, तो इस फॉर्म को धूमधाम से भरेंगे। जो भी इंफॉर्मेशन हो सकता था सभी के सभी इंफॉर्मेशन मैंने आपको सामने शेयर करने का डेफिनेटली प्रयास किया। इसका रजिस्ट्रेशन कब से होगा, इसका लास्ट डेट क्या होगा, हर एक चीजों पर मैंने क्या किया, डिटेल में एनालिसिस किया। साथ ही साथ अब साथियों हम आपसे बात करेंगे कि अगर आपको इसमें कोई भी चीज नहीं समझ में आई तो आप क्या कर सकते हैं, आप कमेंट सेक्शन ओपन होता है, आप कमेंट सेक्शन में क्या कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको क्या करना होगा साथियों, आपको ये फॉर्म जो निकला है, ये जो इतनी बड़ी वैकेंसी आई है, इसको शेयर भी करना होगा। क्या करना होगा? शेयर भी करना होगा। कहां पे? अपने फ्रेंड सर्किल में, अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसको क्या करना होगा, अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसको शेयर करना होगा। जितने ज्यादा से ज्यादा आप शेयर करेंगे उतने ज्यादा से ज्यादा आपके फ्रेंड्स को क्या मिल जाएगा, इस बार नौकरी मिल जाएगा। और ये सिर्फ और सिर्फ आपको नौकरी देने के लिए आया है, आपसे कुछ लेने के लिए नहीं आया। तो जो भी कॉम्पिटेंट कैंडिडेट है उन तक आप क्या करेंगे, इस वीडियो को शेयर करेंगे। अब व्हाटएवर किसी भी मीन्स से आप शेयर करते हैं, ट्विटर से करते हैं, व्हाट्सएप से करते हैं, टेलीग्राम से करते हैं, फेसबुक से करते हैं, यूट्यूब से करते हैं, जिस भी मीडियम से आप ट्रांसफर कर सकते हैं, जिस भी मीडियम पे आप शेयर कर सकते हैं, आप इसको धूमधाम से शेयर करिए। और ये अपना YCT परिवार है साथियों, यूथ कंपटीशन टाइम परिवार है, और इस परिवार का भरोसा आप लोग हैं, आप ही लोगों के भरोसे ये परिवार चल रहा है। तो इसको मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। इसी टाइप के मैं वीडियोस मैं आपके लिए डेली लेकर के आता हूं। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट अपडेट में, एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।